बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक शिक्षक भर्ती में ELIGIBLITY MATTER को लेकर के दिनांक 16 नवंबर 2022 को, यानी कि आज माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। क्या हुआ पूरी सुनवाई के दौरान इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पूरी सुनवाई के दौरान सिर्फ पाँच मिनट का समय दिया गया माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस केस को सुने जाने के संदर्भ में, और इस केस की अगली तिथि फिर से निर्धारित कर दी गई है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अब इस केस को दिनांक 24 नवंबर 2022 को फिर से सुने जाने के लिए लिस्ट किया गया है। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि जब आखिरी, अ, सुनवाई के लिए इस केस को आज फाइनल करने के लिए लिस्ट किया गया था तो फिर से अगली डेट देने की नौबत क्यों आई? तो जो खबरें निकल कर के आ रही हैं उसके हिसाब से जो पिछली सुनवाई के दौरान, म-, मतलब पिछली सुनवाई में तो, अ, जैसा कि आपको ज्ञात होगा, अ, एक अधिवक्ता के हस्बैंड की मृत्यु होने की वजह से डेट मांग ली गई थी, तो वो डेट दी गई थी, थी, दे दी गई थी, यानी आज की डेट लगी थी। लेकिन उसके पहले वाली सुनवाई में जो भी राज्य सरकार थे या फिर जो भी अपना पक्ष आकर के रखना चाह रहे थे, सबको नोटिस जारी किया था माननीय सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। उसी के क्रम में जितने भी इसमें रिस्पोंडेंट बनाए गए थे, चाहे एम एच आर डी की बात करें, अ, एन सी टी की बात करें, सबको अपना पक्ष फाइनल तौर पर रखना था और साथ ही साथ जितने भी इसमें पक्ष बनना चाहते थे सबको अपना पक्ष लिखित तौर पर उपस्थित होकर के वहां पर प्रेजेंट करना था, इस-, जिसमें कुछ डिफेक्ट्स होने की वजह से आज सुनवाई नहीं हो पाई है। ये कुछ टेक्निकल टर्म्स होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट में, अ, माननीय कोर्ट में, अ, इस प्रकार की कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, अ, फाइल्स वगैरह में, जिसकी वजह से आज इस केस की फाइनल सुनवाई नहीं हो पाई है और एक हफ्ते का समय और दिया गया है जो भी डिफेक्ट्स थे उनको दूर करने के संदर्भ में। और अब इस केस की जो अंतरिम रूप से फाइनल सुनवाई होनी है माननीय सुप्रीम कोर्ट के अनुसार, वो 24 नवंबर 2022 यानी आज से ठीक एक सप्ताह बाद 24 नवंबर 2022 को होगी। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।